दोस्तों सत्ताईस साल की उम्र में लोग सपने को पंख लगाते हैं और अपने अपने सपने को पूरा करने में दिन रात एक कर देता है युवा लोग। लेकिन तरुण पंडित जी हैं, ये अपने इन सपने को मार के, क्योंकि इनका सपना जो था ना वो पूरा नहीं हो सका। लेकिन आज सत्ताईस साल की उम्र में न जाने कितने बच्चों के सपने को ये पंख लगा रहे हैं निःशुल्क शिक्षा देकर। तरुण पंडित जी पाँच साल की उम्र में इनके पैर में पोलियो लग गया था और उसके बाद से लेकर के अब तक पढ़ने में काफ़ी मेधावी थे, लेकिन जो इनका सपना था ना डॉक्टर इंजीनियर बनने का, कहीं ना कहीं पैर खराब होने की वजह से इनका पूरा नहीं हो सका। लेकिन अपने सपने को पूरे नहीं कर पाए, लेकिन समाज के बहुत सारे गरीब बच्चों को तरुण पंडित जी इनके सपना को पूरा करने के लिए बिना फीस के निःशुल्क पढ़ाते हैं और सुबह से लेकर के रात तक जब तक रोशनी की व्यवस्था हो, गांव में घूम घूम करके बच्चों को इसी तरह से गरीब परिवार के बच्चों को बोरा पे बैठा के, चौकी पर बैठा करके निःशुल्क शिक्षा देने का काम करते हैं। और यहाँ पे छोटा सा बच्चा है, स्लेट है इसके हाथ में, और ऐसे ही छोटे छोटे बच्चे हैं तीन साल चार साल पाँच साल उम्र के, जो इनके पास आते हैं और सीखते हैं, पढ़ाई करते हैं और शिक्षा ले करके अपने अपने घर में जाते हैं। एक तरुण पंडित जी जिनकी दुनिया अंधेरे में डूब गई विकलांग हो जाने की वजह से, लेकिन तरुण पंडित जी अपने ज्ञान की वजह से सैकड़ों बच्चों के जीवन को उजाले में जो है भरने का काम कर रहे हैं। बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं और भगवान आपको और हिम्मत दे, हौसला दे, ताकि इसी तरह से गरीब बच्चों को आप आगे बढ़ाएं। और आपके जैसे ही लोग हैं समाज में, सामाजिकता जिंदा है कहीं ना कहीं और इंसानियत जिंदा है, क्योंकि आपके जैसे लोग ही सामाजिकता और इंसानियत को बचा के रखे हैं। क्योंकि रिक्शा पे बैठ के आना, और कितने जगह गांव में आप जाते होंगे?
चार पाँच जगह जाते हैं।
चार पांच जगह जाते हैं और इतना ऐसे ऐसे बच्चा बैठ के पढ़ते हैं।
जी। जी इसी तरह दूरे दूरे चार पाँच जगह
कितना बच्चा को आप सुबह से रात तक पढ़ा देते होंगे, अंदाज एक बताइए।
चार सौ से पाँच सौ तक बच्चे।
400 से 500 बच्चों को पढ़ाते हैं। अब सोच लीजिए कि 400 से 500 बच्चे अगर पढ़ रहे हैं तो आप जोड़ लीजिए कि कितने साल से आप पढ़ा रहे हैं।
ये लगभग पंद्रह साल से पढ़ा।
पंद्रह साल से पढ़ा रहे हैं और 400 से 500 बच्चे को रोजाना पढ़ाते हैं। तो सोचिए कि तरुण पंडित जी से पढ़ा हुआ कितना बच्चा अपने घर के चिराग को रोशन कर रहा होगा और समाज में शिक्षा, और जिस गांव से आते हैं ना, कहीं ना कहीं अभी भी पिछड़ापन है और शिक्षा है। ऐसे में ऐसे लोग जिन जो पैर से असक्षम हैं और दूसरे के जीवन में रोशनी बढ़ रहे हैं, खुशियां बढ़ रहे हैं, ये कहीं ना कहीं तारीफ के काबिल। और तरुण पंडित नाम है, रहुआ घर है क्या?
हाँ तरुण कुमार पंडित नाम है रहुआ घर है वार्ड नंबर आठ।
हाँ,
ग्राम।
अच्छा, ये पढ़ा के बच्चा को पूरा संतुष्ट हो जाते हैं, अंदर से खुशी मिलता है आपको?
जी। हाँ, शाम में अंदर में बहुत खुशी मिलता है। शाम जब घर जाते हैं तो बुझते हैं अपने बच्चे की तरह और अपना ज़िंदगी जैसे जीना है।
दूसरे के बच्चे को पढ़ा के आपको अंदर से खुशी महसूस होती है। जब आप रात को सोते हैं और शाम को घर जाते हैं तो लगता है कि कुछ करके आए हैं आज हम।
हाँ, लग जैसे सोते हैं तो लगता है जो हम कुछ कर किए हैं और मेरा भी इसी तरह जीवन यापन और बच्चा आगे बढ़ते रहे।
हम्म, हम्म। हम्म, बहुत बढ़िया से और बहुत स्टाइल में नहीं बोल रहे हैं, लेकिन जो ये ज्ञान देते हैं ना, बहुत ही काम का ज्ञान देते हैं। और ज्ञान जो होता है ज्ञान होता है। और सोचिए ऐसे बच्चे जो गरीब हैं इन्हीं के जैसे, उनको ई रिक्शा पे बैठ के आते हैं और हाथ से चला के आते हैं और उसी हाथ से फिर कलम पकड़ के, स्लेट पकड़ के, पेंसिल पकड़ के और ज्ञान फैलाते हैं। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद है। हाथ मिलाइए और इसी तरह से आप आगे बढ़िए। और सरकार से, सिस्टम से निवेदन करेंगे कि तरुण पंडित जैसे शिक्षित लोगों को, बीए किए हुए हैं, इन लोगों को रोजगार जरूर मुहैया करवाया जाना चाहिए।